हेलो फ्रेंड्स, आप सबका मेरे चैनल में स्वागत है। ये चावल अरवा है, इसको पंद्रह बीस मिनट पहले हम फूलने दे दिए थे, थोड़ा सा साफ़ करके अच्छे से। और ये दूध है मेरा डेढ़ लीटर के करीब, और ये बहुत ताज़ा दूध था मेरा, बहुत अच्छा खीर बनेगा इसका। ये ड्राई फ्रूट सब है, थोड़ा सा काजू है, किशमिश है, और ना सूखा नारियल और तेज़पत्ता और इलायची भी हम रख लिए हैं। इसको डालेंगे सबको। और दूध जब बॉयल हो जाएगा, थोड़ा सा गर्म भी हो जाएगा तो हम डाल देंगे, क्योंकि एक बार हम गर्म कर चुके थे। इसमें चावल डाल देते हैं और थोड़ा सा हाई फ्लेम पे पकाएंगे हम, उसी जगह हमको रहना होगा, बिल्कुल नहीं हटना है। देखिए उबाल आ गया है इसमें। थोड़ा देर के लिए कैमरा बंद कर दिए थे हम। देखिए गाढ़ा होने ही चला है। इस प्रोसेस से आप बनाएंगे ना तो बहुत अच्छा tasty खीर बनेगा, एकदम गाढ़ा, कुछ नहीं, चावल और दूध अलग होगा आपका। थोड़ा सा भिगा देने से, चावल को फुला देने से बहुत अच्छा बनता है। ये भी एकदम पुरानी तरीका है, बहुत अच्छा है। देखिए उबल रहा है मेरा खीर, एकदम तेज लो पे ही हमको पकाना है, इस चीज़ का ध्यान रखना होगा। और ऐसे आप कम कर देंगे तो उसमें उतना अच्छा नहीं होता है। आ गया है ऊपर तक मेरा, थोड़ा ज़्यादा ही ऊपर आ गया था, हमको कम कर देना चाहिए था लेकिन नहीं कर पाए थे। और हाँ, अब चीनी डाल देंगे, पक ही गया था वो लगभग। और चीनी को थोड़ा देर दे के मिला देंगे। उसके बाद हम ये ड्राई फ्रूट को भी डाल देंगे गैस बंद करने के बाद, क्योंकि किशमिश डालेंगे तो। और इलायची पाउडर भी दे दिया और तेज़ पत्ता भी। हम पहले इसलिए नहीं डाले कि ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एकदम आ जाता है फ्लेवर, इसलिए हम इसी टाइम में डाल दिए। आपका मन है जब आप डाल चाहें डालें। और ये हम बंद कर दिए थे फ्लेम को, और उसके बाद अच्छे से चला के और फिर ड्राई फ्रूट को डाल दिए। उसको पूरी तरह से नहीं ढकेंगे, भाप बाहर आने देंगे। ये देखिए थोड़ा देर बाद दिखा रहे थे कितना अच्छा जम गया है मेरा खीर। इसको चलाएंगे ना तो एकदम गाढ़ा और बहुत अच्छा आपका खीर होगा। प्लेट में, कटोरी में, आप जिस चीज़ में, या खाली थाली में भी आप रख सकते हैं। देखिए कितना खूबसूरत।